बरसात का टाइम पे घर-घर में भाइरल होता है, सर्दी खांसी से इंसान परिसान होता है लेकिन एक ऐसा मसाला कड़क चाए, जो कि आपको अपनी भाइरल हो या सर्दी जुगाम हो, आपको बहुत ही राहत मिलेगी ये मैं दावे की साथ बोल रही हूँ, चाए आज दो तरह की बनाएंगे एक दूद में कड़क मसाला चाए, और एक खांड से बनी पतली मसाला कड़क चाए जये चकरनात, अब सबकर स्वागत है मेरे चैनल छिले स्पाइस बॉक्स में दो तरह की चाए और उसके साथ स्पेसल चाए मसाला चलिए सुरू करते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक बड़ी इलाईची लिया है उसके साथ आप देख सकते हैं, आट से दस लॉंग है यहाँ पर मैंने 24 से 25 छोटी इलाईची लिया है जिसका साइस थोड़ा चरू से ज़्यादा छोटा हो गया है अगर आपके पास यह हरी इलाईची हलका सब बड़ा है तो आप 12 से 13 डालिये और उसके साथ यहाँ पर हम लेंगे दो तेज़ पत्ता तेज़ पत्ता बहुत अच्छा होता है सारदी खांसी में एक चोटा एक छोटा चमच काली मिर्च भी लेंगे और काली मिर्च दोस्तों यह हमारी बरसात का जो है चाह मसाला में वही बना रही हूँ उसलिए यह मसाले लिए हूँ दो छोटी छोटी डालची नी लिया है जिसको आप देख के समझ सकते हैं दो सिंटीमीटर में ही लंबाई में है ग्यास ओन करेंगे एक प्यान चड़ाएंगे प्यान को उपर दुआधर गरम होने देंगे अच्छे से जैसे हाथ उपर आप दिखाएं ना तो जैसे हाथ तपना चाहिए ग्यास बंद कर देंगे और जो मसाला है उसको जो हम यहाँ पर ही डाल देंगे बस तेजपता मैंने निकाल लिया लेकिन निकाला क्यों तोड़ के छोटे छोटे करके डाल लिए उसलिए मसाली को हमें यहाँ पर साटे नहीं करना है बुनना नहीं है कुछ नहीं करना है बस मसाली को हमें गरम करना है उसलिए मैंने यहाँ पर इसको गरम प्यान में डाला है तो दोस्तों मसाली को अच्छे से दिखे मैं टच भी कर रही हूँ बड़ा अच्छा गरम हो गया है अभ हमें इसको एक मिकसिंग जार में लेंगे यह छोटा वला मसाला पीशते है ना उस जार में लिजिए रई इसको पीश लीजिए पीशने के बाद हमारा जो चाए मसाला है तयार हो गया है फिर से बोल रही हूँ ये बरसात के लिए मैंने special चाई मसाला बनाई हूँ गर्मी में, ठंडी में, अलग टाइप का बनाते हूँ ऐसे ही जुड़े रही है, मैं आप लोगों के लिए ओस मसाला भी लिखे आऊंगी एक यह टाइट कंटिनर में रख लीची है आप लोग सोच रहे होंगे ये दो-तीन चमच मसाला कितना दिन जाएगा अगर आपके घर में मेरे घर की तरह दो कप चाई बनती है और सुबह साम तीन बर बनता है, तो ये एक हपते का मसाला है दोस्तों तो चलिए चाई बनाते हैं, अद्रक बहुत महंगा है अगर स्किप करना चाहें, तो कर सकते हैं, लेकिन तुछ सी जरूर डालिये वरसात की चाई में मैं आपको दिखाने के लिए अद्रक डाल रही हूँ, अभी मेरे किचन में भी अद्रक बनत है क्योंकि अद्रक बहुत महंगा चल रहा है गैस ओन करेंगे और सास्वेंट में बस दो सी तीन बड़ा चमच पानी डालेंगे पानी उबल जाए तो उसमें हम दूद डाल देंगे मैं दो कप चाई बना रही हूँ, तो दो कप दूद ले रही हूँ यह मेरे हजबन की मतलब है, उनकी पसंद की चाई है पतली पानी वाली चाई नहीं पीते हैं और दूद वाली चाई पीते हैं तो दोस्तों दूद थोड़ा सा देखिए उबलना सुरू हो रहा है इस चगे पे हम तुलसी का पत्ता डाल देंगे और जो अद्रक कुंचा हुआ रखा था उसको डाल देंगे आप चाई है तो अद्रक स्किप करके तुलसी का जो दो तिन पत्ते भी आप डाल सकते हैं अगर आपको जुकाम है तो आप फ़र तुलसी का कुवांटिटी बढ़ाईए आपको बहुत आराम मिलेगा अब एक उबाल ऐसे आ जाए तो ग्यास को थोड़ा सा मीडियम टू लो कर देंगे और चलते हैं चीनी चाई पती डालने के लिए तो जिस चमच से हम खाना खाते हैं मैं उसी चमच से ही दो चमच चाई पती डाली हूँ और देड़ चमच में चीनी डाली हूँ मीठा आप अपनी अकोडिंग कम जादा कर सकते हैं तो अभी जो दूसरा वाला जो चाई देखेंगे ना उसको हम खांड से बनाएंगे चीनी से नहीं देशी खांड से तो इसको अभी मिक्स कर लेते हैं कडची से ऐसे ना चलाओ तो चाई के सिकड़क बनेगी दो से धाई मिनिट उबलने के बाद आप देख सकते हैं चाई का कलर कितना मस्त आया है है ना दोस्तों पुरा टपरी वाली कड़क चाई की तरह दिख रही है अब बार यह मसाला डालें की जिस चमच से चाई पती डाली थी उसी चमच से आप देख सकते हैं एक चोथा ही छ एक मिनिट वाली ज्यादा नहीं चाई तैयार है फ्लेवर के साथ तो चलिए जल्दी जल्दी से छान लेते हैं और इस चाई को मसाला बुट्टा के साथ एंजोई करते हैं मसाला बुट्टा भी मैंने एक सेसल मसाली के साथ बनाई थी आप लोगों ने उसको देखा है या नहीं लिंक आई बटन पे दे दोगी एक बार चिक चरूर किजिएगा तो ये चाई तो तैयार हो गई अब चलिए खांड वाली पतली चाय बनाते हैं एक कप पानी डाल देंगे पानी हलका सा गरम हो तो वही तुलसी और अध्रक डाल देंगे अध्रक स्किप करना चाहें तुलसी और एक दो तीजपत्ता भी आप इक्ष्ट्रा डाल सकते हैं फ्लेम को लो टू मिडियम करेंगे और इस चके पे जब उबाल आ गया है पानी में आब इसमें हम चाय पत्ती डालेंगे पतली जो पानी वाली चाय बनती है उसमें ज्यादा चाय पत्ती की जरूरत नह मिने लिया था तो उसको डाल देंगे अच्छे से मिला के दो मिनिट हमें मीडियम डू लो फलेम पे उबालना है अभी आप देख सकते हैं चाय कितना कड़क हो गया है और आधी होके पुरा आधा कप रह गया है इस चके पे हमें दूद डाल देना है तो मैं यहाँ पे दो क चाय बना रही हूं जिसके लिए मैं देड़ कब दूद डाल रही हूं यह दिखे है डालने के बाद इसको अभी अच्छे से हमें उबालाने तक पकाना है जब उबाला जाए तो कर्ची से ऐसे घुमाते हुए हम क्या करेंगे इसको मतलब दो मिनिट हम दूद को पका और अभी आप देख सकते हैं कितना अच्छा फलेवराया है मैं इसको थोड़ा कड़क बना रही हूं जिसके लिए यहां पे मैं एक चौथाई छोटा चमच और मेजरमेंट स्पून से दिखा रही हूं ताकि आपको समझा चाय एक चोथाई छोटा चमच चाय मसाला डालें वही आधी मिनिट या एक मिनिट उबालेंगे उबालने के बाद ग्यास बंद कर देंगे और इस कड़क मसाला चाय को हम मतलब गर्मा गरम आप पीचिए आपकी अगर सर्दी चुकाम है बाड़ी में ठकान है आपकी ठकान दूर हो जाएगी मुझे कॉमेंट सिक्षन में ज पिर से मिलते हैं जै चक्रनाथ